नमस्कार दोस्तों, सागर का वह क्षेत्र जो तीन ओर से स्थल से घिरा होता है उसे खाड़ी कहते हैं और इंग्लिश में इस क्षेत्र के लिए बे, गल्फ और बाइट जैसे शब्द इस्तेमाल किया जाते हैं। तो इन तीनों में क्या अंतर है, आइए जानते हैं इस वीडियो में। गल्फ तटीय क्षेत्र में अपरदन की क्रिया में निर्मित जल की लंबी तथा सकरे मुहाने वाली संरचना होती है, जबकि बे चौड़े मुहाने वाली वक्राकार संरचना होती है जो तीन तरफ से महासागरीय जल को घेरती है। यहाँ पर ध्यान देने योग्य यह है कि गल्फ में बे की तुलना में जल का आयतन अधिक होता है। लेकिन मैं आपको यही बता दूँ कि लक्षणों की यह व्याख्या मात्र अध्ययन की सुविधा के लिए है, क्योंकि कई स्थानों पर इसमें विचलन पाया जाता है। जैसे कई स्थानों पर गल्फ को साउंड भी कहा जाता है और इसके अलावा कुछ जो खाड़ियाँ हैं उनके नाम पहले दे दिए गए, जबकि इस तरह उनका वर्गीकरण बाद में किया गया। इसीलिए आप देखते हैं कि जो दुनिया की सबसे बड़ी गल्फ है वो गल्फ ऑफ मैक्सिको है, जबकि वह बे की तरह दिखती है। वह इसलिए है क्योंकि उसका नाम पहले दे दिया गया है, जबकि इस तरह का वर्गीकरण बाद में किया गया है। और जो दुनिया की सबसे बड़ी बे है वो बे ऑफ बंगाल ही है। और तीसरी है बाइट। यह भी एक जलीय संरचना ही होती है, लेकिन इसका मुहाना सबसे चौड़ा और जल की गहराई सबसे कम होती है। इसीलिए आप देखते हैं कि जो सबसे बड़ी बाइट है वह ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के दक्षिण में ग्रेट ऑस्ट्रेलियन Bight है। तो यह था बे, गल्फ और बाइट में अंतर। लेकिन हिंदी में इन तीनों ही शब्दों के लिए सिर्फ खाड़ी शब्द का ही इस्तेमाल किया जाता है। धन्यवाद। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी।